Hello everyone, welcome to wifi study which is a part of an academy group दोस्तों आज की इस quiz वीडियो में हम देखने वाले हैं Top 20 GK के ऐसे question चोकी most repeated है एक्जाम में पहले कहीं बार पूछे जा चुके हैं आगे भी पूछे जाने की बहुत जादर संभाव ना है तो आप इस वीडियो को पूरा end तक देखेगा और इन 20 questions में से आप कितने सही कर पा रहे हैं नीचे comment box में जरू होतेगा वीडियो को end तक देखेगा और please like करना और share करना बिल्कुल भी मत पूरेगा देखे अनकेडमी पर आप त्यारी कर सकते हैं किसी भी exam की पूरी complete तो आप जब भी subscription जोइन करें SSC से लेके UPSC तक के सभी subscription के लिए आपको referral code यूज करना है study run इससे आपको maximum discount मिल जाएगा और सभी educator के classes आप देख सकते हैं joining process आप unacademy का learning app टाउनलोड कर लिजे उसमें आप जिस भी exam की तारी करना चाहते हैं goal select कर लिजे उसके बाद में जितने भी मंत का subscription जोइन करना है वो select करिए और code डालके आप payment कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को पूरा end तक देखके आप मुझे नीचे comment box में score अपना जरूर बतेगा चलिए तो शुरू करते हैं दोस्तो आज की पीडियाप का पहला question है जलवाईयो परिवर्तन पर संयुक्त रास्टे फ्रीमवर्क कन्वेंशन यानि की UNFCCC या FCCC के रूप में भी जाना जाता है तो जिसको भी answer पता होगा नीचे comment box में जरूर बताएगा दोस्तो और इस question का right answer क्या होगा बिल्कुल देखे इसे अर्थ सम्मिट यानि की परत्वी सिखर के रूप में भी जाना जाता है यानि की option हो जाएगा C right answer और इसी से संबंदित एक question और exam में आता है कि जलवायू परिवरतन पर संयुक्त रास्टे फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानि की UNFCCC या FCCC निमलिकित में आयोजित किया गया था तो ये किस वर्स में दोस्तों आयोजित किया गया था ये आपको बताना है और ये question exam में आ चुका है इस question का right answer हो जाएगा 1992 में यानि की आपका ये right answer हो जाएगा और कब से कब तक दोस्तों 3 से 14 जून 3 जून से लेके 14 जून तक ये चला था 1992 में और इसको art summit के रूप में भी जाना दाता है ठीक है चले अगला question next है दोस्तों बेसल सम्मेलन कब से परभावी हो गया तो आपको बताना है बेसल convention become effective कब से effective हो था तो फटा फट से answer बते है बिलकुल देखे बेसल सम्मेलन कब से परभावी हो गया ये हुआ था ये भी 1992 से हुआ था ठीक है अब इसमें confusion होता है कि 1989 answer क्यों नहीं है देखे मैं आपको बता दू कि लागू होना और sign होना ठीक है वो दोनों में difference होता है तो ये 22 March 1989 में 22 March 1989 में ये sign हो गया था बट जो लागू हुआ था वो 5 मई 1992 से हो था 1992 से ठीक है 5 मार्च से और आपको किसी भी question का answer पता होगा तो नीचे comment box में जरू बताएगा और प्लीज इस video को like करना भूलिएगा मत बहुत ही 22 question होने वाले है हर एक question exam में पहले से पूछा जा चुका है COP यानि कि COP सब्द में C का अर्थ क्या है बताएगा COP सब्द में C का मतलब है conference यानि कि option हो जाएगा भी सम्मेलन इस question का right answer ठीक है एक question आता है कि secondary air pollution यानि कि दुट्चक वाई-उ परदूसक कौन सा है इन में से बते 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 तो secondary air pollution दोस्तो है आपका carbon monoxide ठीक है तो यहाँ पे right answer option B हो जाएगा फटा-फट cover करते हैं 20 question cover कराने वाला हूँ इस पीडियप के फिर अगली पीडियप में यानि कि अगली पीडियप में फिर 20 मिलेंगे आपको इसी तरीकी से बहुत सारे question में cover कराने वाला हूँ थोड़ा short रखेंगे वीडियो को ताकि आप भी इसको बार-बार देख सकें लगातार कार्बनिक परदुसकों पर स्टोक हॉम कन्वेंशन एक अंतरास्टिय परियावरण संदी है जिसे 2001 में हस्ताक्सित किया और इसके परभाव यानि कि यह फिर लागो कब से हुआ था यही आपसे पूछ ले गया है तो 2001 में यह अगर sign हुआ था यह ट्रेटी तो यह लागो हुई थी दोस्तो 2004 में जाके ठीक है तो इस question कराईट answer option ही हो जाएगा ओलाइट तो यह भी आपको क्या दखना है दोस्तो नेक्स्ट है निमलिकित में से कौन परमुख फोटो केमिकल स्मॉग है जल्दी बते तो इस question कराईट answer हो जेगा chlorofluorocarbon यानि की D is the right answer है यह आप सभी ने answer लगाई दिया होगा next question है पीने के पानी के कारणों में fluoride की अधिकता क्या कर सकती है दोस्तो देखे इस question कराईट answer हो जेगा fluorosis यानि की option हो जाएगा C और मेरे साब से आपने भी यह answer लगाया होगा ठीक है चले अगला question है ताजमेल पीला हो रहा है निमलिकित में से कौन जिम्मेदार है तो इसमें से जो जिम्मेदार है दोस्तो बिलकुल देखे अभी आप जाके देखो के वैसे तो बहुत साब सफ़ाई चलती रहती है ठीक है बट इसके लिए जो जिम्मेदार है वो है आपका सर्फल डियो ऑक्साइड यानि की option हो जाएगा दोस्तो डियो आपको जाके देखना है देखे एसेडी क्रेंड इस रेस्पोंसिबल फोर टर्निंग ताज मैं ले लो तो ये भी आपको जाके देखना है ठीक है न चले दोस्तो नेक्स कोशन है नेकुरेस सब्द किसका परतिदित करता है जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया है तो ये परतिदित करता है दोस्तो बोर्ड नेट का ओप्शन हो जाएगा बी करेक्ट आंसर ठीक है चले नेक्स कोशन पर आते हैं दोस्तो और काफी बढ़िया कोशन है HR6819 क्या है जिसे येरोपिय दक्सिन दक्सिनी वैद साला द्वारा खोजा गया है तो ये दोस्तो एक क्या है ब्लैक होल है ठीक है ना तो राइट आंसर आपका ओप्शन भी हो जाने वाला है दोस्तो अगला कोशन दोस्तो इंडियन काउंसल ओफ मेडिकल रिसर्च ने खाल ही में किस परजाती में एक और तरह के करोना वाइरस की उपस्थिती की खोज की है तो ये की गई है दोस्तो बैट यानि की चमगादर में यानि की इस कोशन का राइट आंसर ओप्शन भी हो जाने वाला है अगला कोशन आता है दोस्तो अंतरिक्स यात्रियों को अंतरिक्स में भेजने वाली पहली नीजी अंतरास्टी कमपनी कौन सी है ये तो आप सभी को पता ही होगा दोस्तो ये पहली प्राइवेट कमपनी दोस्तो इस पेसेक्स है ठीक है तो इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा C चलिए नेक्स्ट दोस्तो नेक्स्ट कोशन है जलवाई यू परिवर्तन पर भारत की पहली रास्टे कारी योजना कब सुरू की गई थी तो बते ही जल्दी से तो ये हुई थी दोस्तो 2008 में ठीक है ना राइट आंसर B हो जाने वाला है चलिए नेक्स्ट और नेक्स्ट कोशन है खाल ही में फ्रेंच ग्याना से कौन सा भारती उपगरे लॉंच किया गया है तो बते ही दोस्तो जल्दी से इस कोशन का राइट आंसर तो यहाँ पे इस कोशन का जो करेक्ट आंसर होगा वो जी सेट 30 हो जाएगा यानि कि B is the right answer ठीक है अगला कोशन आ रहा है आपका दग्रीन पेबलेट कावपयो किस के लिए किया जाता है बताएगे छोटे किसान के लिए दोस्तो यानि कि small farmers के लिए तो C यहाँ पे right answer होज़ेगा ठीक है नेक्स्ट और नेक्स्ट कोशन है किस मंत्राले ने Green India के लिए राश्ट्य मिसन सुरू किया है तो मेरे प्यारे दोस्तो इस कोशन का right answer होगा परियवरन और one मंत्राले यानि कि आपका B right answer होज़ेगा Ministry of Environment and Forest नेक्स्ट और दोस्तो एक कोशन है आपका डोडो को खालिस्थान परजाती कहा जाता है तो देखे डोडो जो है ये एक विलूप्थ परजाती है जो की Morrisis के द्विपों में पहले पाए जाती थी तो इस कोशन का right answer option D हो जाने वाला है ठीक है और देखे नेक्स्ट पीडियप में यानि कि next विडियो में भी और next पीडियप में भी आपको बहुत सारे questions मिलते रहे हैं और मिलते रहेंगे तो please आप सभी विडियो को like कर दिया करें चैनल को subscribe कर दिया करें ठीक है तो चलिए मिलते है next दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बते हैं आज की विडियो आपको कैसी लगी नीचे comment box में जरूर बतेगा वीडियो अभी तक like नहीं किया तो like कर दिजे अपने सभी दोस्तों साथ में share कर दिजे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करके बेल ऐकन कौन रखे ताकि वीडियो के notifications आपको मिलते रहें और मिलते हैं नेक्स क्लास में अपना ख्याल लखे और किसी को भी अनकेडमी पर सब्सक्रिप्शन जोइन करना है तो यह code आप यूज कर सकते हैं study 10 without any space चलिए बए मिलते हैं नेक्स क्लास में बाई बाई टेक केर वीडियो